अब आगे चलते हैं हम अपने रजिस्ट्रेशन की तरफ। रजिस्ट्रेशन में हमने बेटा देखा कि रजिस्ट्रेशन किस किस तरीके के होते हैं। एक रजिस्ट्रेशन हमने पढ़-, पढ़ा था कि होता है Voluntary रजिस्ट्रेशन, कि हम, मैंने आपको पहले बताया था कि अगर कोई इंसान चाहे जो इंडिया में काम करता है और उसको लगता है कि मुझे जीएसटी लेना है, तो सरकार कहती है आपको रजिस्ट्रेशन लेने का पूरा अधिकार है, आप ले सकते हैं, which is called voluntarily registration. उसको हम क्या बोलते हैं? Voluntary registration. ठीक है बेटा, उसको हम क्या बोलते हैं? Voluntary registration. मतलब क्या हुआ, ध्यान से पढ़ते हैं। A person who is not liable to be registered under section 22 और 24। 24 क्या कहता था? कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन, और 22 नॉर्मल रजिस्ट्रेशन। ठीक है, कि कोई इंसान सेक्शन 22 और 24 में फॉल नहीं करता, जिसको नंबर लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन may get himself registered voluntarily in case of voluntary registration, all provisions of this act as per applicable to a registered person shall apply to voluntarily registered person. मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि बेटा सरकार ने कहा कि ठीक है देखो आपको नंबर लेना है ले लो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमसे किसी तरीके की रियायत की उम्मीद मत रखना। जो प्रोविजन इन लोगों के ऊपर एप्लीकेबल हो रहे हैं, same provisions, everything will remain same, आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा। आपको रिटर्न फाइल करनी है, आपको टैक्सेस पे करने हैं, आपको सारे कंप्लायंसेस फुलफिल करने हैं, आपको बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करना है, टाइम पे रिटर्न फाइल करनी है, एवरीथिंग। ठीक है, तो सरकार कहती है कि वो सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी। ठीक है, अब इसका फायदा क्या होता है? मतलब अगर कोई इंसान अपनी मर्जी से नंबर लेना चाहता है तो उसका कुछ फायदा होगा, of course, side by side उसको कुछ नुकसान भी होंगे। तो पहले हम फायदे की बात करते हैं, फायदा क्या होगा। कुछ बच्चों ने स्टार्टिंग में पूछा था कि सर कोई नंबर क्यों लेगा, और उसी समय कुछ, कुछ बच्चों ने जवाब दिया था कि सर अगर जैसे हम फ्लिपकार्ट या ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे रजिस्टर, अ, अपना बिजनेस करना चाहते हैं तो उन लोगों की रिक्वायरमेंट आती है कि आपका जीएसटी नंबर होना चाहिए, लेकिन आपकी सेल्स तो है ही नहीं अभी तक, तो वहाँ पे वो लोग इस प्रोविजन का फायदा उठा करके नंबर लेते हैं। ठीक है, तो फायदा क्या है? फायदा, फाय-, पहले फायदे की बात करते हैं। कहता है Voluntary registration is advantageous for the person supplying goods or services or both to registered person. मैं क्या कहा गया ये?
क्या कहा गया कि Voluntary रजिस्ट्रेशन जो है फायदेमंद है, जो रजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई करना इजी रहता है क्योंकि आपको इनपुट मिल जाता है। Because by virtue of this in case of supplies receive from unregistered supplier by registered recipient, recipient has to pay the tax under reverse charge. अच्छा बेटा, ये प्रोविजन अभी इफेक्टिवली एप्लीकेबल नहीं हुआ है, ठीक है। लेकिन जैसे देखो, अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, सामने वाला भी रजिस्टर्ड पर्सन है, आप उसको सर्विसेज दे रहे हो, सॉरी आपने उससे सर्विसेज ली हैं, ठीक है, और आप रजिस्टर्ड पर्सन हो तो आपने उसको टैक्स पे किया होगा, तो जो टैक्स पे किया उसका आप इनपुट क्लेम कर पाओगे, सामने वाला उसको लाइबिलिटी पे कर देगा। लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन नहीं होगे तो आपने जो पे किया, जो जीएसटी पे किया आपने, उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा ना, क्लियर है वो तो, लॉ बहुत क्लियर है उस चीज में तो, कि उसमें आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। हाँ, the voluntary registration enables a supplier of goods और services और both to enhance its B to B transaction as a business units would prefer receiving supplies from registered person only. <coughs> वही मैंने आपको बताया कि अगर सामने वाला बंदा रजिस्टर्ड है और आप रजिस्टर्ड नहीं हो, तो जो बिजनेस मैन है जिसके पास जीएसटी नंबर है वो अवॉइड करेगा कि मैं इसके साथ बिजनेस ना करूं, ठीक है। लेकिन अगर मेरे पास जीएसटी नंबर होगा तो जो बिजनेसमैन है वो सोचेगा कि ठीक है, they person have, they are a GST compliant person and they have some credibility in the market and, and in the eyes of department as well, so let's do the business. तो एक ये एडवांटेज होता है आपके पास, ठीक है, कि आप गवर्नमेंट की नज़रों में रह के काम करना चाहते हैं, ठीक है। नुकसान क्या है बेटा, नुकसान देखते हैं। The voluntary registration creates a liability to pay tax. Of course आप नंबर लोगे तो टैक्स तो पे करना पड़ेगा, ठीक है। It means that once a per person obtains voluntary registration, he has to pay tax even though his aggregate turnover does not exceed 40, 20, 10 lakh रुपए। क्लियर है बेटा? क्योंकि अगर आपने नंबर ले लिया तो आपको, जीएसटी नंबर ले लिया तो आपको टैक्सेस तो पे करने ही हैं, चाहे आपकी टर्नओवर अब 10 रुपए की हो और चाहे 10 लाख रुपए की, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि टर्नओवर आपकी क्रॉस नहीं हुई। अगर नंबर ले लिया तो फिर आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। ठीक है बेटा, ये बातें हो गई कि कोई अपनी मर्जी से नंबर ले सकता है, लेकिन क्या कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको नंबर नहीं लेना? बिल्कुल है। कौन है वो लोग, देखते हैं। सेक्शन 23 में बात बोली जाती है कि person not liable for registration, वो कौन लोग हैं? तो ऐसी दो कैटेगरीज हैं, ऐसी दो कैटेगरीज हैं बेटा। पहली कैटेगरी क्या बोलती है? Persons not liable to registration as per section 23(1। अब ये क्या कहता है, आगे पढ़ते हैं। लेकिन सेक्शन 23(2 में बोला जाता है कि सरकार जिसको बोल देगी, government, notified by the government, कि आपको नंबर नहीं लेना है। दो लोग हो गए, पहला जो 23(1 में लिखा गया है, दूसरा जो 23(2 में लिखा गया है। 23(2 में बोला गया कि गवर्नमेंट जिसको नोटिफाई करेगी उसको नंबर नहीं लेना है। क्लियर? ठीक। 23(1 में क्या बोला गया वो देखते हैं। Any person engaged exclusively in the business of supplying goods or services or both that are not liable, not liable to tax or wholly exempt from tax under this act or under the Integrated Goods and Services Tax Act. कह रहा है कि अगर आपका बिजनेस जो है वो जो भी सर्विसेज आप दे रहे हो उस पे टैक्स, उस पे टैक्स बनता ही नहीं है, या फिर वो होली एग्जेम्प्ट है, होली एग्जेम्प्ट है। अब होली एग्जेम्प्ट का मतलब क्या हुआ? अगर आप सिर्फ और सिर्फ ब्रेड बेच रहे हो, अगर सिर्फ और सिर्फ सिर्फ आप फ्रेश फ्रूट्स बेच रहे हो, अगर आप सिर्फ और सिर्फ फ्रेश मिल्क बेच रहे हो या दही बेच रहे हो, तो आपको नंबर लेने की जरूरत नहीं है। पहली चीज। दूसरी चीज, an agriculturist to the extent of supply of produce out of cultivation of land. ये हमने पहले ही पढ़ा था कि अगर कोई फार्मर है, एग्रीकल्चरिस्ट है, और वो खुद, खुद की लैंड के ऊपर कल्टीवेशन करके जो प्रोड्यूस, अ, निकाल रहा है, अगर आप वो काम करते हैं तो भी आपको नंबर लेने की जरूरत नहीं है, इरिस्पेक्टिव ऑफ फैक्ट कि आपकी टर्नओवर कितनी है। ठीक है बेटा, इरिस्पेक्टिव ऑफ फैक्ट आपकी टर्नओवर कितनी है, आपको नंबर लेने की जरूरत नहीं है। This is what we call about section 23 subsection 1। हम्म, और सबसेक्शन 23 सबसेक्शन 2 में क्या बोला जाता है कि सरकार ने जो जिसको बोल दिया, सरकार जिसको जिसको बोलेगी, जैसे सरकार, मैं, अ, सपोज करो, अ, यूके से एक इन्वेस्टर आ रहा है जो कह रहा है कि मैं 50,000 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट करूँगा। लेट्स एग्जांपल, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है सर समझने के लिए, कि मोदी जी से बोलता है कि सर मैं 50,000 करोड़ इन्वेस्टमेंट करूँगा इंडिया में, लेकिन मैं जीएसटी नहीं देना चाहता, मुझे जीएसटी से बाहर रखो। मोदी जी बोलते हैं ठीक है बिजनेस तो आ ही रहा है, 50,000 करोड़ आ रहे हैं, आने दो। तो अगर सरकार चाहे तो ऐसे एग्जेम्प्ट कर सकती है, लेकिन ऑफ कोर्स वो बिजनेसमैन है तो करेगी नहीं, बट मैंने आपको समझाने के लिए बताया है कि एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल है ये, ठीक है।